Hello guys, welcome back to the channel. कैसे हैं आप लोग? I hope you guys are doing absolutely fine. कल हमने एक मेजर फॉल देखा इन cryptocurrency मार्केट एंड वो देखा because of the inflation data जो सामने आया था। जैसे हमने आपको प्रीवियसली भी बताया था कि थर्टीन ऑफ अक्टूबर को इन्फ्लेशन डेटा सामने आने वाला है एंड वो आया 8.2%। मार्केट जो है वो एक्सपेक्ट कर रही थी अराउंड 8.1%। मार्केट फॉल हुई, उसके बाद अगेन आज की डेट में मार्केट जो है रिकवर कर रही है। बट क्या ये रिकवरी कंटिन्यू रहेगी कि मार्केट में और डंप हमें देखने को मिल सकते हैं? क्यों नेक्स्ट टू मंथ्स बहुत क्रूशियल हो सकते हैं फॉर cryptocurrency मार्केट? इन सब के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको एक डिस्क्लेमर और देना चाहते हैं कि कोई भी आदमी आके आपके कमेंट सेक्शन में आके कमेंट करके ये बोले कि हमारा व्हाट्सएप नंबर है तो उनसे बच के रहना, वो सारे के सारे स्कैमर्स हैं। किसी भी सोशल मीडिया से कभी भी हम आपसे कनेक्ट नहीं करते एंड किसी को भी आपने अपने Crypto सेंड नहीं करने। किसी को अगर आपने अपने Crypto सेंड करे तो समझ लीजिए वो Crypto आपके हाथ से चले गए, वो कभी भी वापस नहीं आएंगे, कोई भी उनको रिकवर नहीं करवा पाएगा। कल के डेट में बहुत सारे Crypto इन्वेस्टर हैं जो वरिड थे, जो डरे हुए थे कि मार्केट इतनी ड्रास्टिकली फॉल क्यों कर रही है। जैसे कि हमने आपको प्रीवियसली भी बताया था, CPI डेटा ने बहुत ज़्यादा असर करा है Crypto मार्केट को फ्रॉम स्टार्ट ऑफ 22। इन्फ्लेशन रेट जहां पे कंट्रोल में नहीं आ पा रहा है, वहीं पे Crypto मार्केट अगेन नीचे की तरफ जाती जा रही है एंड आगे जाके भी ये रुकने वाला नहीं है। आगे जाके क्यों नहीं रुकने वाला, क्या क्या इवेंट्स हैं, कौन कौन सी डेट्स हैं जो हमने नोट करके रखनी है जहाँ पे मार्केट अगेन हमें एक वॉलेटिलिटी नजर आ सकती है। उसी के साथ हमने ये भी ध्यान में रखना है कि if you are investing in cryptocurrency in this bear market तो आपके पास बहुत बार वो अपॉर्चुनिटी आती है टू do DCA, but काफ़ी लोग वहाँ पे डर जाते हैं, काफ़ी लोग घबरा जाते हैं। कल की डेट में हमने अगेन डीसीए में परचेजेस करे हैं बहुत सारे क्रिप्टोज एंड हम लोग वो बाइंग लेवल जो है वो नीचे लाते जा रहे हैं as the time goes on. Bear market कब तक रहती है, क्या चीजें हैं, एक एक करके बात करते हैं। पहले चलते हैं कॉइनजेको ऐप में, एक बार मार्केट का हाल देख लेते हैं एंड उसके साथ बात करते हैं कुछ ऐसे डेट्स ही जो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकती है इन द नेक्स्ट टू मंथ्स। तो साइड में आप देख सकते हो हमने ओपन कर दिया कॉइनजेको ऐप। करंटली जो ग्लोबल मार्केट है that is up 3.1%, BTC is up 3.8%, ETH is up 3.1% and यहाँ पे काफी क्रिप्टोज हैं वो रिकवर कर रहे हैं फ्रॉम यस्टरडेज डाउनफॉल। काफी नीचे गए थे ऑल्ट कॉइन्स, काफी क्रिप्टोज ऐसे हैं, काफी टोकन्स ऐसे हैं जिन्होंने शॉक करके रखा है Crypto इन्वेस्टर को, जो कहीं ना कहीं डरे हुए हैं आज की डेट में भी कि यहां से मार्केट अगेन ऊपर जाएगी कि एक और फॉल हमें देखने को मिल सकता है। क्या सारी चीजें हुई हैं वो पता चल जाएगा एक छोटा सा यहाँ पे चेंज करके। लास्ट 24 आवर्स हटा के हम यहाँ पे लास्ट 7 डेज अगर यहाँ पे डेटा करते हैं तो आप देख सकते हो कि डेटा कंप्लीटली चेंज हो जाता है। BTC has come down 0.6%, ETH has come down 1.7%, BNB 3.4% negative, ADA 10.1% negative, and most of the altcoins are down, huge number से डाउन है। ETC आप देख सकते हो 13.5%, एल्गो आप देख सकते हो 5.8%, नियर 12.7%। तो ये चीजें हुई हैं कल की डेट में एंड कल का जो डंप आया है वो बहुत ही मेजर डंप था। उसी के साथ साथ जो बायर्स हैं वो बहुत खुश है, जो आज की डेट में बाइंग कर रहे हैं, buying opportunity देख रहे हैं इसको एज इन दी मार्केट, वो बहुत ज्यादा खुश हैं बिकॉज उन्होंने बाय करा है एक ऐसे लेवल में जहां पे मार्केट एक बार जा चुकी है।
अब मार्केट यहाँ पे रिकवर करेगी कि मार्केट अगेन फॉल करेगी, क्या चीजें होंगी, कौन सी ऐसी डेट्स हैं जो हमने देखनी है, उसके बारे में बात करते हैं। आज की डेट में जो CPI डेटा हमारे पास आया है दैट इज 8.2%। तो हम ये बहुत क्लियरली बोल सकते हैं कि इन्फ्लेशन जो है वो कंट्रोल में नहीं आ रहा है। इन्फ्लेशन को काउंटर करने के लिए फेडरल रिजर्व के पास एक ही चीज है, which is increasing the interest rate. Interest rate increase यहाँ पे होंगे, वो करते आ रहे हैं बहुत टाइम से। इस साल में 5 बार ऑलरेडी फेडरल रिजर्व जो है इंटरेस्ट रेट बढ़ा चुका है, विच इज हाईएस्ट एवर जो पहले कभी हुआ इन दी हिस्ट्री। बट उसके साथ साथ अब हम बहुत क्लियरली बोल सकते हैं कि 6 एंड 7 टाइम भी वो इंक्रीज होगा, which is the maximum number जो कभी भी हुआ इन दी हिस्ट्री। अब इससे क्या-क्या चेंजेस होंगे एंड कब वो इंटरेस्ट रेट बढ़ेंगे। अक्टूबर मंथ में कोई भी फेडरल रिजर्व की मीटिंग नहीं है, तो यस मार्केट जो है वो रिकवर करना स्टार्ट हुई है। But again second and third of November को फेडरल रिजर्व की मीटिंग है ऑन इन्फ्लेशन। इन्फ्लेशन डेटा जहां पे कंट्रोल में नहीं आ रहा, मार्केट वाज एक्सपेक्टिंग 8.1%, 8.2% सामने आया। वहीं पे फेडरल रिजर्व जो है हार्ड स्टेप्स लेगी, जैसे कि वो क्लियर कर चुकी है, we will do anything to fight inflation. Inflation को कंट्रोल में लाने के लिए इंटरेस्ट रेट इंक्रीज होंगे, इंटरेस्ट रेट इंक्रीज होंगे तो मार्केट में पैसा कम आएगा, मार्केट में पैसा कम आएगा तो by default crypto currency market जो है वो अगेन नीचे की तरफ मूवमेंट कर सकती है। मार्केट बहुत वॉलेटाइल रहेगी ड्यूरिंग दैट डेट्स ऑल्सो, वो डेटे भी आप नोट करके रख लो on second and third of November. But उसी के साथ साथ हमने ये भी देखना है कि मार्केट ये buying opportunity हम लोगों को दे सकती है। मार्केट ऐसी अपॉर्चुनिटी आगे भी देती रहेगी, क्योंकि ये बोलना कि नवंबर मंथ में जो Federal Reserve interest rate increase करेगा उससे जो है इन्फ्लेशन कंट्रोल में आ जाएगा can be dicey. Again market जो है वो उम्मीद कर रही है कि 75 बेसिस पॉइंट से यहाँ पे इंटरेस्ट रेट बढ़ के सामने आ सकते हैं in the month of November and December. जैसे कि फेडरल रिजर्व ने बताया था बहुत clearly, we will not stop until unless inflation data जो है वो कंट्रोल में आता है। फेडरल रिजर्व ये चाहती है कि इन्फ्लेशन जो परसेंटेज है वो कंट्रोल में आया है विद इन 2 टू 2.5%, वहां तक लाने के लिए बहुत ज्यादा काम करना पड़ेगा। क्या इस साल में वो कंट्रोल में आएगा, that is another question. But yes, second and third of November will be very crucial कि फेडरल रिजर्व क्या लेकर आता है सामने। उसी के बाद in couple of weeks again CPI data again सामने आएगा, तो बहुत सारी हमारे पास buying opportunity आएगी। बट इसी के साथ साथ मार्केट यहाँ से नीचे भी फॉल कर सकती है, मार्केट यहाँ से फॉल कर सकती है। अगेन उसका मतलब यही है कि हम लोगों ने डीसीए करके चलना पड़ेगा। If you trust in crypto currency, अगर आपको भरोसा है Crypto मार्केट में, तो आप लोग यहाँ पे डीसीए कर सकते हो। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने कल की डेट में they were not very sure कि वो इन्वेस्ट करके रखें इन crypto currency मार्केट और नॉट, तो उन्होंने लॉसेस भी बुक कराए। बट उसी के साथ साथ बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने कल की डेट में डीसीए कराया और वो अच्छे खासे प्रॉफिट में आज की डेट में बैठे हुए हैं। अगर हम साइड में अगेन देखें लास्ट 24 आवर्स में, तो मार्केट ने अच्छा खासा एक रिकवरी करी है, बट ये रिकवरी कब तक रहती है नोबडी नोस। क्या ये एक फॉल्स रिकवरी है? माइट बी पॉसिबल, बिकॉज ये इसलिए भी हो सकता है कि अक्टूबर मंथ में कोई भी फेडरल रिजर्व की मीटिंग नहीं है एंड कोई भी इंटरेस्ट रेट हाइक हमें देखने को नहीं मिलेगा in the month of October. But November can be very crucial. November की स्टार्टिंग से लेके बहुत क्रूशियल डेट्स हैं सामने जो हम लोगों ने क्लोजली मॉनिटर करनी है। नवंबर एंड दिसंबर बहुत क्रूशियल रहेगा फॉर एवरी Crypto इन्वेस्टर, सभी के लिए बहुत क्रूशियल रहेगा।
आपने वहां पे होल्ड करके चलना है। अगर आप लोग डर जाते हो, अगर आप नर्वस होते हो, अगर आपको लगता है कि आप लोग और होल्ड नहीं कर सकते या और डीसीए नहीं कर सकते, तो at least hold on to the crypto जो आपने परचेज कर रखे हैं। उसी के साथ एक और क्रूशियल इन्फॉर्मेशन है कि जो भी क्रिप्टोज आपने परचेज कर रखे, बीट एनी Crypto, उनके बारे में आप पढ़ते रहो, उनके बारे में क्या न्यूज़ सामने आ रही है वो देखना भी उतना इंपॉर्टेंट है। जहां पे बेयरिश मार्केट चल रही है, जहां पे हम आगे अज्यूम कर रहे हैं कि मार्केट और नीचे आ सकती है, उसी के साथ साथ कोई भी एक negative news regarding any altcoin, any crypto, any token can be very deadly. वो चीज़ें भी आप लोगों ने नोट करनी है। अगर कोई नेगेटिव न्यूज़ सामने आती है उसको वेरीफाई करके अगर आप वो Crypto में क्या करोगे, that is your call. क्या आप उसको सेल ऑफ करके कहीं और अपने फंड शिफ्ट करोगे कि आप लॉसेस बुक कराओगे, वो चीज़ें भी हम लोगों ने नोट करनी है। It is a crucial time. I understand बहुत सारे लोग ऐसे हैं, बहुत सारे इन्वेस्टर ऐसे हैं जो आज की डेट में लॉसेज में बैठे हुए हैं, बट उसी के साथ साथ बहुत सारे इन्वेस्टर ऐसे हैं जो कहीं ना कहीं खुश हो रहे हैं कि मार्केट जो है वो नीचे की तरफ आ रही है। I am one of them जो चाहता है कि मार्केट जो है और नीचे आए, because मैं बाइंग कर रहा हूं आज की डेट में, मेरा सेकंड portfolio जो है वो क्रिएट कर रहा हूं। उसी के साथ साथ कुछ ऐसे क्रिप्टोज भी परचेज कर रहा हूं जो मेरे फर्स्ट portfolio में ऑलरेडी मेरे पास पड़े हुए हैं। दोनों portfolio कहीं ना कहीं मैं आप संभाल रहा हूं एंड आप लोगों के साथ शेयर भी करेंगे कि हमारे portfolio का क्या हाल चल रहा है, क्या उनमें हम डीसीए कर रहे हैं, कौन-कौन से Crypto में डीसीए कर रहे हैं, कौन-कौन से टोकन्स में हम डीसीए कर रहे हैं एंड कौन से क्रिप्टोज कौन से टोकन्स हमने स्टेक करके रखे हुए हैं and we are not going to do any further purchase. ये चीज़ें आप लोगों ने अपने माइंड में क्लियर करनी पड़ेगी। जहां पे आपका माइंड एकदम क्लियर होगा कि ये मेरा टारगेट है, टारगेट आप रिवाइज कर सकते हो, अगर कर सकते हो तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं कर रहे तो आपका टारगेट ये है एंड आपने इतने में बाय करा है। अगर आपको लगता है कि वो Crypto जो आपने एक लेवल में परचेज करा है वो वहां तक जा सकता है जहां पे आपका प्राइस टारगेट है, तो बहुत ही अच्छी बात है। अगर आपको थोड़ा सा भी शक है कि अब वो प्राइस टारगेट मीट होगा नहीं होगा because of all the negativity which is coming around in crypto market, तो आप वो रिवाइज भी कर सकते हो। मैं कोई भी प्राइस टारगेट अपना रिवाइज नहीं कर रहा, उसका बहुत प्लेन एंड सिंपल मोटिव है because I trust in crypto, I trust in all the investment that I have made. उनमें मुझे पता है कि आगे जाके काफी अच्छा पोटेंशियल है to grow, to give me that result जो मैं उनसे चाहता हूं। बट उसी के साथ साथ मैं अपना प्रॉफिट बुकिंग ज्यादा कर रहा हूं। प्रॉफिट बुकिंग ज्यादा ऐसे कर रहा हूं कि मैं उनको बाइंग लेवल जो है वो और नीचे लाता जा रहा हूं। जितना मैं बाइंग लेवल नीचे लाऊंगा उतना बेटर है मेरी इन्वेस्टमेंट के लिए, उतने ही चांसेस मेरे इंक्रीज हो जाते हैं टू मेक प्रॉफिट आगे जाके। वो सारी चीजें आप लोगों ने भी डिसाइड करनी है, अपनी इन्वेस्टमेंट देखनी है अगेन एंड अगेन। क्या आपका portfolio है, portfolio में कौन कौन से क्रिप्टोस हैं, कौन कौन से टोकन्स हैं, वो आज की डेट में क्या परफॉर्म कर रहे हैं, क्या उनका रोड मैप कुछ रिवाइज हुआ है नहीं हुआ है, जो उन्होंने प्रॉमिस करा था वो फुलफिल करा है कि नहीं करा है। तो ये सारी चीजें आप लोगों ने देखनी पड़ेंगी simultaneously. Yes, we can very easily say we are in a turmoil आज की डेट में, जहां पे मार्केट जो हो नीचे आती जा रही है and it is actually not stopping. आगे जाके भी नेक्स्ट टू मंथ जैसे कि हमने बताया बहुत क्रूशियल हो सकते हैं। Bitcoin can easily come to fifteen thousand dollars, वहां से भी वो नीचे जा सकता है। बहुत सारे लोग तो ये उम्मीद लगा के बैठे हैं कि अराउंड टेन थाउजेंड डॉलर्स तक बीटीसी जा सकता है। अगर बीटीसी वहां तक फॉल करता है तो ऑल्ट कॉइन्स का क्या होगा, you can just assume.
आप लोग कल के फॉल के बाद खाली अज्यूम कर सकते हो कि क्या होगा ऑल्ट कॉइन्स का अगर बीटीसी जो है वो टेन थाउजेंड डॉलर्स के लेवल्स में पहुंचता है। क्या आपके पास फंड्स बचेंगे to invest at that level? वो चीज़ें आप लोगों ने खुद डिसाइड करनी है। विद that said guys, आज का वीडियो करते हैं पे एंड। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, शेयर करना, सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much for watching our channel. See you next time. Okay, bye bye.